गुड मॉनिंग आप हैं श्यामलाल जी ग्रूप यूटूब चैनल पर और आज की वो हेड्लाइन न्यूज पेपर पर जो आप देखेंगे और जो आने वाले MPPSC एक्जाम के लिए आपके सवालों के रूप में आपका साथ देंगे तो हम बात कर लेते हैं उन खास-खास हेड्लाइन पर पहली जिस ख़बर को सबसे ज़्यादा इंपोटेंट दिया जाना चाहिए वो है मेक्सिको की एंड्रिया मेजा 69 वी मिस यूनिवर्स वनी हैं ये मिस यूनिवर्स को हम बता दें कि पिछले साल इसका आयोजन नहीं किया गया था आपके से ऑस्टान अमेरिका में किया गया है फरजाद वी गेस छेतर परियोजना एरान में है और ये सुरक्यों में इसलिए है क्योंकि इरान ने अपने इस्थानी कंपणी को इसका सौमित वे दिया है भारत भी समय हिस्सेडारी किया था केरल के मुख मंतरी पिनरई पिजियन के मंतरी मंडल का सपत समारो 20 मई को आयोजित किया जाएगा केरल के मुख मंतरी पिनरई पिजियन अभी हाल में पांच राज्यों के जो चुनाब हुए थे उसमें इनका निरवाचन हुआ है मुख निरवाचन आयुक्तों और निरवाचन आयुक्तों की नियुक्ती की पिक्रिया को ADR ने चुनोती दी है आपको हम बताते चलें कि मुख निरवाचनायुक्त ओ निरवाचनायुक्त की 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 निरवा चल्सी को पराजित करके पहली वार महिला चैंपियंस लिग चीत लिया है आपको ये बता दू ये खेल फुटबॉल से संबंदित है DRDO ने कोरोना रोधी दवा 2DG की पहली खेब जारी हो गई है DRDO की ये कोरोना रोधी दवा का ग्लुकोस 2DG है ये है इस भरती मरीजों की ऑक्सीजन पर निरभरता को कम करने में मदद करता है इस माहूल में इस दवा की बहुत आवश्यक्ता थी तो ये कुछ खास खास खबरे थी जो आपके आने वाले एकजाम के लिए बहुत हेल्पुल हो सकती है इस्पेशली कोरणा रोधी दवा 2DG और मेक्सिको की एंडिया मेजर 69 वी मिस्ट यूनिवर्स बनी है आज के लिए बस इतना ही लेकिन जाते जाते मैं आपको एक सवाल के साथ छोड़ता जाता हूँ सवाल यह है कि अभी हाल में मतलब कल परसो से एक तूफान का नाम आप सुन रहे हैं जो पह्षिम भारत में गहर ढ़ाने की कोशिश कर रहा है अभी हाल में तो आप बताएं उसका नाम क्या है और उसको किस देस ने नाम रखा है इसका आंसर आप मुझे बताएं मैं आपको 12 वह तक इसका आंसर आपके कमेंट्स बॉक्स पर इसका आंसर दे दूँगा तो देखिए और आप हैं श्यामलाल यूटूब चैनल पर और करिंट अफ्यर आज के लिए बस इतना ही कल फिर मैं आपके सामने फिर उपस्थित होंगा नमस्कार